हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel education study point पर। और यहाँ आपके लिए आज है फरवरी साप्ताहिक करंट अफेयर्स रविवार स्पेशल क्लास सिर्फ आपकी सरकारी भर्ती परीक्षाओं के लिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको सभी विषय की क्लासेस और नोट्स पीडीएफ उपलब्ध कराए जाएंगे। नोट्स पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए और टेलीग्राम पर वहाँ पर क्विज भी कराई जाती है डेली हर सब्जेक्ट की, ठीक है। चलिए हम एक थॉट के साथ अपनी क्लास को आगे की तरफ बढ़ाते हैं। तो थॉट है आज हमारा, संभव की सीमा जानने का केवल एक ही तरीका है। संभव की सीमा जानने का केवल एक ही तरीका है, असंभव से भी आगे निकल जाना। समझ में आ रही है ना आपको बात? मेरा कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि हम लोग कहते हैं कि ये चीज़ पॉसिबल नहीं है, ठीक है, इसको हम पॉसिबल नहीं कर सकते हैं। नहीं यार, ऐसा नहीं करना है हमें। जो चीज़ पॉसिबल है उसकी लिमिट जानने का एक तरीका है, आप इम्पॉसिबल जैसे वर्ड को ख़त्म कर दो और उस इम्पॉसिबल वर्ड्स को ऐसे पढ़ो कि वो कहे चीख चीख कर I am possible, that's it. चलिए आगे बढ़ते हैं हम आज अपने सीरीज़ की तरफ। और आज का हमारा जो क्वेश्चन है यहाँ पर वो हम देखते हैं। तो यहाँ हमारा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, देखिए किस भारतीय खिलाड़ी का नामांकन ब्रेकथ्रू पुरस्कार के लिए किया गया है। तो यहाँ है, जिस भारतीय स्टार को प्रतिष्ठित लॉरेंस विश्व खेल पुरस्कार में ब्रेकथ्रू पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया है उस खिलाड़ी का नाम क्या है? तो यहाँ ऑप्शन नंबर बी आपका नीरज चोपड़ा बिल्कुल राइट आंसर जाएगा। आइए कुछ नीरज चोपड़ा से रिलेटेड हम फैक्ट जान लेते हैं। तो जैसा कि आपको पता है, नीरज चोपड़ा ने टोक्यो ओलंपिक 2021 में जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीता था और ये जेवलिन थ्रो के एथलीट्स हैं और इनका जो जन्म है वो 1997 पानीपत हरियाणा में हुआ था। इसी के साथ इन्होंने जो जेवलिन थ्रो किया था वो लगभग था इनका 87.58 मीटर, ठीक है। इसी के साथ मैं आपको इनसे रिलेटेड कुछ और फैक्ट बता देना चाहती हूँ। हाल ही में जब 2018 में 2018 में जकार्ता एशिया खेल हुआ था तो उसमें भी नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल ही जीता था और वहां पर इन्होंने रिकॉर्ड बनाया था 88.6 मीटर का जेवलिन थ्रो में। और 2016 के दक्षिण एशियाई खेलों में भी नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता था जेवलिन थ्रो में और वहां पर भी इन्होंने स्कोर किया था 82.23 मीटर थ्रो किया था इन्होंने। तो इसी के साथ इन्होंने 2017 में एशियाई एथलेटिक चैंपियनशिप में भी स्वर्ण पदक जीता था। और नीरज चोपड़ा को 2018 में फ्रेंड्स 2018 में नीरज चोपड़ा को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और इसी के साथ गुवाहाटी राष्ट्रमंडल खेलों में जो आपके हुए थे सोलह में, ठीक है, 2016 में हुए थे। वहाँ पर भी नीरज चोपड़ा जी ने स्वर्ण पदक जीता था, इसलिए इन्हें गोल्डन बॉय के नाम से भी हम जानते हैं। ठीक है, तो यहाँ हमारा जो राइट आंसर है वो है नीरज चोपड़ा। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो फ्रेंड्स यहाँ हमारा जो अगला प्रश्न है वो है विश्व, यहाँ गलत टाइपिंग हो गई है, कैसे हो गया है कोई बात नहीं। विश्व कैंसर दिवस यहाँ किस दिन मनाया जाता है, ये यहाँ होना चाहिए, कैंसर दिवस किस दिन आ, मनाया जाता है। तो यहाँ आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा चार फरवरी, विश्व कैंसर दिवस। अच्छा तो फ्रेंड्स इससे रिलेटेड हम कुछ फैक्ट जान लेते हैं, चलिए जानते हैं। देखिए W H O World Health Organization ने 1933 में पहला कैंसर दिवस जिनेवा स्विट्जरलैंड में मनाया था। ठीक है, अच्छा अब कैंसर दिवस क्यों मनाया जाता है, तो जाहिर सी बात है ये एक डिसीज़ है, ठीक है, बीमारी है, तो इस बीमारी के बारे में लोगों के अंदर अवेयरनेस यानी कि जागरूकता जगाने के लिए, इस बीमारी से रिलेटेड ड्रॉबैक्स को जानने के लिए ये कैंसर दिवस मनाया जाता है। कैंसर दिवस की जो थीम थी इस बार की वो आपकी थी, मैं थीम आपको बता देती हूँ, close close the care gap. ठीक है फ्रेंड्स, ये आपकी कैंसर दिवस की थीम थी और यहाँ आपका हमेशा यहाँ चार फरवरी को मनाया जाता है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ अगला क्वेश्चन हमारा है, देश का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र किस राज्य में स्थापित होगा? ठीक है, देश का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र किस राज्य में स्थापित होगा? तो यहाँ आपका ऑप्शन नंबर ए केरल जाएगा। ठीक है, केरल आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में देश का पहला जियोलॉजिकल पार्क बनाने की घोषणा की गई है? आपके ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता देना चाहती हूँ। ऐसे क्वेश्चंस आपके एसटेट एग्जाम में हूबहू यही पूछे जाते हैं, क्योंकि पेपर का जो आपका करंट अफेयर्स आया हुआ है दोनों साल में जो आपका पेपर हुआ था, एक में आपके एमसीक्यूज आए थे, एक में आपके एमसीक्यूज नहीं आए थे। पेपर्स को एनालिसिस करने के बाद में करंट अफेयर्स का ऐसा पार्ट वहाँ पर देखा गया कि वहाँ किस किस टॉपिक से रिलेटेड आपके ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सिलेबस में भी मैं कई सारी चीज़ें दी हुई हैं, लेकिन हम टॉपिक्स को लेकर चलते हैं, क्योंकि कोई भी पेपर जब सेट होता है तो प्रीवियस ईयर का पेपर जरूर देख करके सेट होता है, फिर चाहे उस पेपर प्रीवियस ईयर के पेपर से ट्वेंटी फाइव परसेंट आए या फिफ्टी परसेंट आए, इतना परसेंटेज मिलता ही मिलता है। ठीक है, तो यहाँ पर है भारत के किस राज्य में देश का पहला जियोलॉजिकल पार्क बनाने की घोषणा की गई है? तो यहाँ जो है आपका राइट आंसर है मध्य प्रदेश। ठीक है, इसका राइट आंसर है आपका मध्य प्रदेश। और मध्य प्रदेश की कैपिटल जो है वो भोपाल है और मध्य प्रदेश को भारत का हार्ट कहा जाता है। और मध्य प्रदेश का जो जिला है एक वो इंदौर, तो इंदौर को पहला वाटर प्लस शहर घोषित किया गया है। ये क्वेश्चन मैं आपको करा चुकी हूँ, फिर भी इन चीज़ों को मैं रिवाइज करवा देती हूँ सीरीज़ में, जिससे दिमाग में चीज़ें बैठी रहे। और इंदौर हाल ही में चौथी बार सबसे स्वच्छ शहर की लिस्ट में अपर नंबर पे आया हुआ है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको एक विचार है जैसा कि जो तूफानों में पलते जा रहे हैं वही दुनिया बदलते जा रहे हैं। ध्यान रखिए, जिसने कठिन परिश्रम किया है, तूफानों को देखा है, वही लोग दुनिया को बदलते हैं। चलिए आइए चलते हैं हम अपने क्वेश्चंस की आगे की तरफ। और यहाँ हमारा क्वेश्चन है, विश्व आर्द्रता दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये हमारा, और इससे रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चंस बनते हैं। क्या है ये विश्व आर्द्रता दिवस और किससे रिलेटेड है? तो ध्यान रखिए, ये दो फरवरी को मनाया जाता है। इसको हम इंग्लिश में वर्ल्ड वेटलैंड डे कहते हैं। अच्छा चलिए जानते हैं वेटलैंड का मीनिंग क्या होता है। ठीक है, वेटलैंड इसका मतलब क्या होता है, वेटलैंड का मतलब क्या होता है? तो पता है आपको, वेटलैंड यानी नम भूमि, ठीक है, नम, मॉइस्ट लैंड, मॉइस्ट मतलब नमी या आर्द्र भूमि। अब जमीन का वह हिस्सा जहां पानी और भूमि आपस में मिलते हों उसे वेटलैंड कहा जाता है। Got it? Okay, next हम यहाँ पर कुछ जानना चाहेंगे। देखिए आपको बता दें, 1971 में इसी दिन ईरान के रामसर में वेटलैंड कन्वेंशंस को अपनाया गया था। कहाँ अपनाया गया था? ईरान के रामसर में वेटलैंड कन्वेंशन को अपनाया गया था। और मैं आपको बता दूं, इसके 2022 में, सॉरी 2022 में 51 यानी कि इक्यावन साल पूरे हो चुके हैं, ठीक है, विश्व आर्द्रता दिवस के, जिसको हम बोलते हैं विश्व आर्द्रता दिवस। तो यहाँ हमारा जो राइट आंसर है वो दो फरवरी है। आइए चलते हैं आगे की तरफ। यहाँ पे है भारत में कितने रामसर साइट हैं। रामसर साइट समझ रहे हो आप? रामसर साइट यहाँ पर उसी को बोला जा रहा है, किसको? आर्द्र भूमि या नम भूमि, जिन्हें रामसर कन्वेंशंस के तहत अंतरराष्ट्रीय महत्व दिया जाता है, वह उसी से रिलेटेड हैं ये आपके, रामसर से रिलेटेड हैं आपके ये वेटलैंड या फिर मॉइस्ट लैंड, या हम इसे आर्द्र भूमि या नम भूमि कहते हैं, ठीक है। तो भाई यहाँ हमसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि भारत में कितने रामसर साइट है, यानी कि हमसे वर्तमान में प्रश्न हमसे किया जा रहा है, तो वर्तमान में हम इसका उत्तर देंगे। 49 हो गए हैं आपके, टू फरवरी को दो और नए ऐड हुए हैं, ठीक है। पहले 47 थे 2021 तक, लेकिन 2022 की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 49 हो गए हैं। अच्छा, कौन कौन से हो गए हैं वो, चलिए आइए यहाँ पर हमसे जितना पूछा गया था हमने उतना जवाब दे दिया, 49 हो गए हैं। चलिए आगे क्वेश्चन देखें। अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे, केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा कितने नए रामसर साइट की घोषणा की गई है? अभी आपको थोड़ी देर पहले मैंने क्वेश्चंस में बताया था, टू।
कितने की गई है नए, क्योंकि देखिए शब्दों पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर कुल नहीं पूछा है जो हम 49 टिक करेंगे, नो, यहाँ हमसे पूछा है कितने नए अभी हाल ही में जो जुड़े हुए हैं। तो भाई हाल ही में तो अभी हमारे दो जुड़े हुए हैं। अच्छा ठीक है, दो कौन कौन से जुड़े हुए हैं? तो देखिए हैदरपुर वेटलैंड को मिला रामसर साइट का दर्जा। हाल ही में केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा दो नए रामसर स्थलों की घोषणा की गई है और ये घोषित रामसर स्थल हैं। पहला जो है आपका, मैं आपको लिख के बता देती हूँ, ध्यान दीजिए, खिजड़िया वन्य जीव अभ्यारण्य और दूसरा है आपका बखीरा वन्य जीव अभ्यारण्य। तो अब वर्तमान में कुल 49 यानी कि उनचास रामसर स्थल हो गए हैं, ठीक है। और इसके साथ मैंने पहले आपको बता ये चीज़ बता दी थी कि रामसर वह आर्द्रभूमि या नमभूमि है जिन्हें रामसर कन्वेंशंस के तहत अंतर्राष्ट्रीय यानी कि इंटरनेशनल इम्पोर्टेंस दिया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब अगला प्रश्न हमारा यहाँ है, आ, आम बजट में वित्त वित्त मंत्री वित्त मंत्री कौन है आपकी? निर्मला सीतारमण जी ने कितनी नई वंदे भारत दौड़ाने की घोषणा की गई है। अब आप समझेंगे वंदे भारत क्या है, तो वंदे भारत जो है ना, ये यहाँ पे ट्रेन से रिलेटेड वर्ड है, उच्च गति वाली ट्रेन्स। तो यहाँ आपका जो आप बजट से रिलेटेड जो आपकी वीडियो है वो पड़ चुकी है 2022-2023 का, उसमें कुल बजट दिया गया है, पूरा वीडियो ए टू जेड वहाँ पर है, आप जाकर के अपने यूट्यूब चैनल कीजिए। और इसके बाद अगली सीरीज में मैं बजट से रिलेटेड क्वेश्चंस लेके आऊँगी। पहले मैंने आपको बजट पढ़ा दिया है और यहाँ पर चार सौ, फोर हंड्रेड बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है। वंदे भारत दौड़ाने की कितनी घोषणा की गई है, तो 400 की गई है, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं, देखिए आप लोग ये सोचते होंगे कि हमने तैयारी शुरू नहीं की या हम तैयारी कैसे करें पेपर के लिए, तो ध्यान दीजिए, आप वापस तो नहीं जा सकते, मतलब आप फर्स्ट से तो पढ़ नहीं सकते हो कि हम फर्स्ट से पढ़ेंगे, ठीक है। और आप अपनी शुरुआत को भी नहीं बदल सकते हो कि आपने जैसे शुरुआत की है, गलत शुरुआत कर दी तो हम उसको नहीं बदल सकते, ठीक है, नहीं बदल सकते। लेकिन आप जहाँ हैं वहीं से शुरू कर सकते हैं और अपने अंत को बदल सकते हैं, ठीक है। तो जिस पोजीशन पर भी आप खड़े हैं वहाँ से फिर से स्टार्ट करिए, उसको स्टार्ट करिए और अपने अंत को बदलिए, ठीक है। डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप वीडियो के साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, देखिए किस कैसे चुटकियों में पेपर निकलता है। हम रोज़ अगर चार क्वेश्चन तैयार कर रहे हैं ना, तो समझ लीजिए कि हम क्या तैयार कर रहे हैं। और ये क्वेश्चन हल्के में मत लीजिएगा, आप ये लिख के रख लीजिए, यही क्वेश्चंस आपके पेपर में आने ही आने हैं, सौ परसेंट मैं गारंटी दे रही हूँ भाई। इस तरीके से पूरा पेपर एनालिसिस करने के बाद में यहाँ फैक्ट टू फैक्ट चीज़ें बनाई जाएंगी भाई, जहाँ से हमारे एग्जाम में पूछने की रिक्वायरमेंट है हम वहीं से रखेंगे। चलिए अब हम अगली सीरीज में मिलते हैं, अगली क्लास में मिलते हैं, और करंट अफेयर्स और जीएस जीके की सभी क्लासेस लेने के लिए आप हमारे Education study point चैनल के साथ जुड़े रहिए, बने रहिए। Thank you so much, thanks for watching.